हेलो एब इबरिवन जीबन टु टूूरियल आपका एक बार फिर συवागत करता है आज जो हम रेक्शन पड़नेवाले हैं वह एक इडिशन रेक्शन है हम आज पड़ेंगे मार्कॉनिकॉक आफ्स ेडिशन आटिमार्कॉनिकोक इडिशन यह जो reaction है यह एक्चल में plus one alkenes में भी पढ़ते हैं plus one organic chemistry में किसमे alkenes में पढ़ते हैं और साथ में plus two में पढ़ते हैं किसमे methods of preparations of alkyl halides methods of preparations of alkyl halides और साथ में graduation first and second year में पढ़ते हैं तो यह reaction बहुत important है और इस reaction में आपके पास आज बहुत सारे concept clear होने जा रहे हैं अगर हम इस reaction की बात करते हैं तो इस reaction की बहुत जदा importance है किसी भी competition में तो चलिए इस reaction में आप हमारे साथ बने रहें और हम आपको खुशिश करेंगे कि यह topic आप थोड़ा अच्छे तरीके से clear कर सकें थोड़ा यह topic लंबा जाएगा लेकिन हम most of the आपके concepts यहाँ पे clear कर देंगे तो बने रहे हमारे साथ चलिए start करते हैं तो मैं यहाँ पे एक reaction लिख रहा हूँ देखिए मैंने क्या ले ली यह एक alkyne ले ली CH2 double bond CH2 यह जो alkyne मैंने ली है यह symmetrical alkyne है और symmetrical alkyne में मैं किस की addition कर रहा हूँ HX की किस की addition करूँगा HX तो अगर मैं HX की addition करता हूँ X मतलब आपके पास halogen family क्या denote कर रहा है X halogen family तो आपके पास यहाँ पे जो product बनेगा वो addition product बनेगा that is क्या CH3 क्या CH2 और साथ में क्या halogen addition product का मतलब समझ रहे हैं आप क्या मतलब हुआ इसका कि इसका मतलब यह हुआ कि अब आपके पास जो attacking reagent है वो दोनों की दोनों part उसके क्या हो रहे हैं तो उनों की दोनों part यहाँ पे add हो जा रहे हैं कहाँ पे हो रहे हैं add double bond के across इसके across हो रहे हैं double bond के across तो यह आपके पास यह addition direction है तो यह अगर मैं HBR से study करूँ HCL के साथ study करूँ HI के साथ study करूँ मेरे पास same results सब के साथ रहते हैं same आपके पास product आपके पास उसी तरीके से बनता है अब आगे अगर मैं किसकी तरफ चलता हूँ मैं चलता हूँ किसकी तरफ unsymmetrically alkenes की तरफ किसकी तरफ चलता हूँ unsymmetrically alkenes तो unsymmetrically alkenes का मतलब वह कि जो double bond है उसके cross जो number of carbons है वो क्या होंगे different होंगे जैसे की one propene या prop one in तो आप आप prop one के से लिख सकता हूँ CH3 CH double bond क्या है CH2 अगर मैं prop one in की बात कर रहा हूँ तो इसमें मैं क्या add करूँगा HX add कर सकता हूँ क्या add कर सकता हूँ HX अब आपके पास अगर मैं यहाँ पे product देखता हूँ तो मेरे पास एक confusion बन जाता है क्या कि यहाँ पे जो hydrogen है वो कौन सी position पे attack करेगा कौन सी position पे attack करेगा जैसे कि अगर hydrogen माननी चीए अगर यह first position मैं numbering कर रहा हूँ इसकी first, second, third तो अब यहाँ पे अगर hydrogen जो first position पे attack करता है तो आपके पास क्या बन जाएगा CH3 CH2, CH2, CH2 और hydrogen कहाँ जाएगा second position पे CH क्या आ गया, hydrogen X आ गया second position पे और CH3 आ गया तो आपके पास एक बन के जहाँ पे hydrogen क्या है, second position पे है और दूसरा इसमें क्या possibility है यहाँ पे दूसरी possibility है कि hydrogen कहाँ पे आ जाए आपके पास first position पे क्या आ जाए, first position पे तो यहाँ देखा गया है कि जैसे ही हम hydrogen acid की addition करते हैं तो आपके पास यहां पे जो product predominantly बनता है, वो कौन सा बनता है, जहां पे halogen कौन सी position पे है, second position पे, तो मतलब कि आपके पास major product यह बनेगा, तो अब चलिए देखते हैं इसमें क्या होता है, कैसे होता है, पर इससे पहले एक दो example देख लें इसकी, तो चलिए इसके एक दो example दे रहा हूँ, मैं यहां पे directly एक reaction लिख रहा हूँ, देखिए, हम time बचाने के लिए पूरी तीनो reactions इकठे लिख रहे हैं, तो तीनो reactions मैंने कठे लिख दी, अब देखिए, यहां पे तीनो जब reaction लिखी, इकठे, तो आपके पास product क्या बन गया एक में, CL आपके पास second position है इसम तिनसी है किस तरफ जाने की, उस तरफ जाने की, जहां पे क्या है double bond के cross, minimum number of hydrogen है, क्या है, minimum number of hydrogen, तो आपके पास moreconic corpse rule यही कहता है, क्या कहता है मारकाणीगोप सुल यहीं कहता है कि जो हलोजन है वो आपके पास उस पार्ट पर अटाइक करेगा डबल बॉंड के क्रॉस उस कार्बन पर अटाइक करेगा जहां पे आपके पास क्या मिलेंगे उसको minimum number of hydrogen क्या मैं भी लेंगे उसको minimum number of hydrogen और जो least electronegative part है that is hydrogen है वो कहाँ attack करेगा जहाँ पे आपके पास क्या है more number of hydrogen तो देखिए यहाँ पे अगर इस reaction की बात कर रहा हूँ तो यहाँ पे देखिए HCL में H positive hydrogen है जो least electronegative part है वो कहाँ गया double bond के cross जहाँ पे more number of hydrogen है और जो more electronegative part है वो कहाँ गया आपके पास जहाँ पे double bond के cross जो carbon है उसके cross उसके पास क्या है minimum number of hydrogen तो यह simple सी इसकी reaction है अब यहाँ पे इसकी mechanism देख लेते हैं क्या देख लेते हैं इसका mechanism कैसे होती है indication की बात करता हूँ तो indication भी same ही है कोई इसमें ज़्यादा typical नहीं है चलो indication भी आपको जल्दी से बतायते हैं तो indication मैं ऐसे लिखता हूँ मैं इसको देखे क्या CH3 क्या CH double bond क्या CH2 और यहाँ पे मैं क्या लिख देता हूँ साथ में HX क्या लिख दिया मैंने HX तो X मैंने इस तरफ लिखा और hydrogen इस तरफ लिख दिया अब देखे यहाँ पे यह bond टूट गया तो यह इसके साथ लग गया और यह bond यहाँ पे टूट गया तो यह hydrogen इसकी तरफ चला गया इसका मतलब यह आपके बस प्रड़क भुन गया तो यह just indication है आपके थोड़ा सा धिमाग में याद रखने के लिए है अगर आपको और अच्छे से concept clear करना है इसका तो आपको हमेशा focus करना है mechanism पे तो mechanism को देखते हैं इसका तो इसके mechanism के अगर मैं बात करता हूँ तो इसके mechanism में एक ध्यार में रखने वाली बात जो यह है कि क्या यह carbocatine reaction mechanism के through reaction होती है किसके through होती है carbocatine reaction mechanism के through होती है तो कहने का मतलब यह है कि अब आपके पास देखिए जो h x मेंने लिया है simple common reaction की बात कर रहा हूँ वो dissociate करेगा क्या बनाएगा h positive plus क्या x negative वो क्या है ज्यादा mobile है past moving है तो वो सबसे पहले attack करेगा किसके उपर alkyne के उपर किसके उपर attack करेगा alkyne के उपर और यह जो step है यह slow step है क्या है यह slow step मतलब maximum time जो है यह reaction में consume करेगा किसको step को complete करने के लिए तो कहने का मतलब यह है कि मैंने यह लिख दिया यह फिर से वही alkyne लिख दी क्या CH double bond क्या CH2 plus क्या लिख दिया h positive क्या लिख दिया plus h positive तो product में क्या बन जाएगा देखो यहाँ पे product में क्या बनेगा slow step है यह product में बनेगे carbocatine क्या CH3 CH double bond क्या डबल bond टूड़ गया है सिंगल bond में और CH3 CH single bond CH3 और यहाँ पे क्या आगया चार्ज positive तो यहाँ पे जो carbocatine बना वो कौन सा बना secondary carbocatine क्या बना secondary carbocatine तो यहाँ पे अगर आपका secondary carbocatine बना है तो उसको देख लो आप कैसे बना secondary का मतलो क्या होता है जो second carbon है जो आपके पास जिसके क्या उपर है positive charge है उसके cross number of carbon कितने है दो है तो हम secondary बोलेंगे एक होता तो हम primary बोलना था अगर आप क्यास तीन होते तो हमने क्या बोलना था तो यहाँ पे क्या हुआ secondary carbogatine अब अगर मैं आगे चलता हूँ यहाँ पे तो यहाँ पे देखिए इस reaction में हुआ क्या यहाँ पे हुआ Electromeric effect क्या हुआ Electromeric effect के थूँ यहाँ पे reaction proceed करी कैसे देखिए plus effect है यह क्या है यह plus effect मतलब जैसे H positive किसके close जा रहा है carbon के close जा रहा है यह वाला system electron किसको दे देगा H positive को electron देगा और आपके उसी जो carbon है second वाला उसके उपर क्या रह जाएगा positive charge रह गया और आपके अस product में क्या बन गया फिर carbogatine अब next अगर मैं बात करता हूँ जो carbogatine यहाँ पे बना है वो किसके साथ react कर सकता है वो react कर सकता है किसके साथ जो आपके पास second part है इसका जो x negative बच गया था तो आपके पास यह क्या है past step है यह क्या है past step है जल्दी से product बना देगा तो मतलब कि अब positive charge यहाँ पे है तो देखिए अब negative charge electron क्या देदेगा positive charge को electron देगा हमेशे आपने याद रखना है कि जो head है वो उस तरफ होता है arrow का जैसे मैं यहाँ पे इस arrow को reprint कर रहा हूँ तो जो head है वो किस तरफ होता है positive center की तरफ जिसको electron दिया जाता है और जो tail है वो किस की तरफ होती है उस region की तरफ होती है जो electron दे रहा होता है तो इसलिए मैं आपको देखो यहाँ पे arrow का जो head है वो किसकी तरफ बताया है कार्बोकेटायन के पास बताया है और जो tail है वो किसकी तरफ बताया है X-negative की तरफ तो यहाँ पे product क्या बन गया CH3 क्या CH और यहाँ पे halogen और साथ में क्या बन गया CH3 तो आप देख रहे हैं इसमें की product वही बना जो हम वो कह रहे थे अब यहाँ पे यह study कर लेते हैं कि जो H-positive ने attack किया उसने जो कार्बोकेटायन बनाया वो secondary बनाया अब यह अगर इस second position पे मालनीज यह इस position पे attack करता तो अपने आस कार्बोकेटायन बनता प्राइमरी तो चलिए इसको भी देख लेते हैं तो मैं फिर से इसी reaction को लिख रहा हूँ कौन सा जो first step है जो slow step है उसको लिख रहा हूँ तो CH3 लिख दिया CH लिख दिया double bond के लिख दिया CH2 लिख दिया अब यहां पे मैं H positive का attack करवा रहा हूँ तो यह दो तरीके से attack हो सकता है possible attack दो तरीके से first attack की मैं बात करता हूँ जिसमें अगर यह क्या करें अगर आपके पास जगी electron अपने यहां से ले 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 और आपके अस first वाले carbon के पास H positive चला जाए तो product क्या बन जाएगा CH3 क्या CH positive और यहां पे क्या जाएगा CH3 मतलब secondary carbogatine अगर आपके पास यही काम ऐसा हो जाए कि क्या H positive second वाले carbon के पास attack कर दे तो आपके अस product में क्या बन जाएगा CH3 CH2 और यहां पे क्या हो जाएगा CH2 positive charge CH3 क्या CH2 और यहां पे CH2 positive charge अब आपके पास यहां पे देखिए यहां पे क्या बन गया primary carbogatine क्या बन गया primary carbogatine तो अब आपको एक पास पता है कि reaction forward direction में तब ही जाएगी अगर वो क्या होगी stable चीज़ बनाती है stable products बनाती है तो जो primary carbogatine है वो आपके पास इतना stable नहीं होता है किसकी comparison में secondary carbogatine के तो इसी लिए जो यहां पे reaction proceed कर रही है वो secondary carbogatine intermediate के through proceed कर रही है अगर यहां पे जो आपके पास reactant है माल लीजिए अगर ही H positive के साथ रिक्द करकी क्या बनाता तरश्री carbogatine यहां पे बनाने की possibility होती तो यह reaction कैसे चलती तरश्री carbogatine के through तो इसका मतलब आप समझ गए होंगे कि यहां पे secondary carbogatine more stable है than primary इसलिए आपके आपके आपस reaction जिए प्रोसीड कर रही है वो इस तरीके से proceed कर रही है तभी तो आपके आपके आपस जो carbogatine यहां पे बन रहा है वो कौन सा बन रहा है secondary carbogatine बन रहा है तो आप इसमें modern definition भी define कर सकते हो इसमें कि आपके पास इस तरीके से बोल सकते हो कि Markovnikov's rule क्या है actual में basically Markovnikov's rule क्या है कि आपके पास formation of carbogatine across the double bond takes place in such a way that the most stable carbogatine should be formed there the most stable carbogatine should be formed there means to say when we attack with क्या किसे attack करते हैं H positive या क्या जो आपके पास BR negative है तो यहां पे पहले attack कौन सा करेगा H positive उसका मतलब यह हुआ कि जो H positive है जो वो attack करेगा तो हमेशा आपके पास reaction उस mechanism के through होगी उस intermediate के through होगी जहां पे आपके पास क्या होगा most stable carbogatine formation होगी जिसमें क्या होगी most stable carbogatine formation तो यह बड़ी simple सी reaction है यह आपको समझ भी आगी होगी अगर नहीं आई होगी तो आपने बताना है comment करें हम थोड़ा और जादा बेटर तरीके से कोशिश करेंगी समझाने की उसके बाद आगे आगे move करते हैं किसकी तरफ अब मेरे पास मालनी जीए एक और reactant है कुछ इस तरीके से मैं reactant को लिख रहा हूँ तो मैंने एक reactant लिखा देखी यह CH3 क्या? CH और यहाँ पे क्या लिख दिया? CH3 और यहाँ पे क्या लिख दिया? CH3 और यहाँ पे CH double bond क्या? CH2 अब यहाँ पे अगर आप notice करेंगे तो यह जो आपके पास first carbon यह होगा आपको पता है second यह होगा third यह होगा और यह क्या होगा? fourth होगा क्या होगा? fourth होगा तो अब यहाँ पे अब मैंने फिर से अगर reaction मैंने लिखी किसके हाथ? HCL के साथ लिखी तो आपको first time में ऐसा लग रहा है देखके कि यहाँ पे जो product बनना चीए क्या मनना चीए? यह क्या? यह वाला product जिसमें आपके पास CL कहा जाना चीए? minimum number of hydrogen जिसके carbon के पास है मतलब double bond के cross minimum number of hydrogen bearing carbon उसके cross जो उसके पास कहा जाना चीए? CL को जाना चीए लेकिन ऐसा नहीं होता है यहाँ पे जो product formation होती है यह नहीं होती है कौन सा product बनता है? यह वाला अब देखते हैं कि ऐसा क्यों हुआ? कि इसमें यह वाला product क्यों बना? तो मैंने आपको पहले ही कहा है कि यहाँ पे most stable carvocatine formation होगी तो आपने हमेशा इस बात को याद रखना है और reaction में हमेशा product किसके थुरू बनाना है? most stable carvocatine के थुरू तो जाली इसका mechanism अब थोड़ा सा ओगे आगे move करके देख लिते हैं तो जो HCl है जब वो dissociate करता है तो क्या मनाता है? H positive plus Cl negative क्या मनाता है? H positive plus Cl negative तो जो H positive है वो attack करेगा क्या करेगा? H positive attack करेगा देखी यहाँ पे जो H positive है जब यहाँ पे किस पे attack करेगा हो? first वाले carbon पे attack करेगा तो यहाँ पे जो सेकिंड वाला कार्बन उस पर क्या आएगा पॉजिटीव चार जाएगा किस पे आएगा पॉजिटीव चार जाएगा पॉजिटीव चार जाएगा पॉजिटीव चार जाएगा तो यहाँ पे जो कार्बो के टाइन बना है वो क्या बना है secondary carbocatine क्या बन गया यहाँ पे secondary carbocatine लेकिन आपको पता है कि जो secondary carbocatine है उसके बाबजूद यहाँ पे एक tertiary carbocatine भी बन सकता है क्या बन सकता है यहाँ पे tertiary carbocatine बोले का मतलब यह है कि अगर देखी यहाँ से CH3 methyl को यहाँ से उठा के किस पे रख दूँ second carbon के पास रख दू तो positive charge कहा आएगा इस carbon के पास आजाएगा किस carbon पे इस carbon पे तो जब आपके बास इस carbon पे positive charge आ गया तो आपके पास दिखिए यहाँ पे जो carbocatine बन गया कौन सा बन गया tertiary तो यहाँ पे rearrangement होती है किस की इस चीच की arrangement होती है methyl group का shift होता है किसका shift होता है methyl group का और methyl group shift करने के बाद यहाँ पे क्या बनता है तरश्री कार्बोकेटाइन क्या बनता है यहाँ पे तरश्री कार्बोकेटाइन और अब आपके पास जब तरश्री कार्बोकेटाइन यहां पर बन रहा है तो अब आपके बास next step में क्या होगा देखिए tertiary carbocatine more stable है किसे secondary carbocatine से इसलिए आपके बास यह rearrangement हुई क्या कि secondary किसमे convert हुआ tertiary में अब आपके बास जो tertiary है अब आपके बास positive charge है उसके पास tertiary की जो carbon है उसके पास क्या है positive chart तो क्या attack करेगा उसके उपर CL negative क्या attack करेगा इस position पे CL negative तो आपके बस product यहां पर बन जाएगा तो अब आपको एक clear पास चल गया है कि अब आगर आपके बस possibility tertiary carbocatine बनने की होगी तो यहां पर क्या बने का तरश्री कारbocatine क्या बन जाएगा यहां पर तरश्री कारbocatine अब थोड़ा आगे move करते हैं किसकी तरफ anti-marconic option की तरफ किसकी तरफ कर चलते हैं anti-marconic option option मतलब की पर-oxide effect मतलब की पर-oxide effect अब अगर मैं पर-oxide effect की बात करता हूँ तो मतलब अब इस order को मैंने reverse करना है किस order को reverse करना है करनी एडीशन ही है क्या करनी ludzi करनी है किया करनी है और ऑडर को चैंज करना है मतलब Hydrogen को कही और भेजना है BR को कही और भेजना है मतलब अब देखिए यहां पे तो मैं एक example लिख रहा हूँ इस reaction का मैंने क्या किया unsymmetrical alkyne ही लिए क्या लिए है unsymmetrical alkyne क्योंकि अब आपके unsymmetrical में तो कोई issue नहीं रहने वाला हम क्या लेते हैं once again unsymmetrical alkyne ले लेते हैं तो जब मैं unsymmetrical alkyne लिता हूँ तो इस unsymmetrical alkyne में मैं करता हूँ once again hbr की addition करता हूँ किसके presence में करता हूँ किसी peroxide के presence में and uv light भी use करते हैं अगर आपने इस reaction को करवाना है तो peroxide के presence में आप इस reaction को करवाते हैं तो आपके पास यहाँ पे जो product बनता है वो क्या बन जाता है यहाँ पे one bromo product बन गया क्या बन गया यहां पे one more product क्या बना देखो यहां पे CH3 क्या CH2 और यहां पे क्या बन गया CH2 क्या BR अब देखिए पहले जो आपने पड़ा था उसमें BR कौन से position पे गया था second position पे अब BR कौन से position पे चला गया first position पे तो इसका मतलब यह जो paroxide है यह बहुत important role play कर रहा है इस reverse order करने के लिए, इस order को reverse करने के लिए, इसी rule को हम क्या बोलते है, anti-marconic ops rule, कि जब आपके पास कोई paroxide लिया जाता है, तो जो reaction आपके पास होनी थी, उसकी जगह क्या होती है, अलग तरीके से reaction हो जाती है, बोलने का मतलब, जो more electron negative part है, वो उस carbon पर attack करता है, जहां पर आपके पास क्या lesser number of क्या मिलेंगे, उसको hydrogen मिलेंगे, तो चलिए, इसका mechanism देखते हैं, इसका mechanism तीन स्टेप्स में होता है, और free radical direction mechanism के थुरू ये direction होती है, तो जब first mechanism है, इस first जो आपके पास step है, इसमें, वो है आपके पास क्या chain initiation step, क्या है यहां पर chain initiation step, तो chain initiation step में आपने एक बात याद रखना है कि परोक्साइड कुछ भी हो सकता है, बेंजोल परोक्साइड ले लिया, या कोई और परोक्साइड ले लिया, तो मैं simply परोक्साइड में आपके पास मालने जिए क्या ले लिया, आर, ओ, ओ, आर, कोई भी परोक्साइड ले सकते हैं, यहाँ पर मैंने कोई यह वाला परोक्साइड ले लिया है, अब देखिए, अगर आपके पास मैं एक जनरल एक्जाम्पल ले रहा हूँ, किसी परोक्साइड के टर्म से, तो देखिए, अगर यहाँ पर जो परोक्साइड है, यहाँ पर यहाँ परोक्साइड और कितने बन गई है तू मोल्स बन गई है इसके आर ओ फ्रियाडिकल के मतलब फ्रियाडिकल मतलब एक लेक्टॉन इसके पास अभी भी है जो बॉंड बनाने के लिए इंपॉर्टन है इसके लिए तो यहाँ पे लाइट की बिजिन्स में यह ब्रेक हो गया अब आपके बस ज साथ कसी आप इसrik करता है तो यहाँ पे जैसे hydrogen और बिइदो जाता आटा यज करता है और आपके पास यहां पर ेसने लेकां किया आपके बंगया और उच साथ में बन गया बिया इथिकलग्स यह अब आपके पास active species है, यह सबसे पहले यहाँ पे attack कर सकती है, तो बोलने का मतलब यह है कि यहाँ पे अब मैंने अलकील लिख दिया देखिए यह वाली CH3 क्या CH double bond क्या CH2, प्लस क्या ले लेता हूँ फिर मैं, BR radical, क्या लिख दिया मैं यहाँ यहाँ पे, BR radical, अब आपके यहाँ पे जो product बन गया, वो क्या बना देखो, यहाँ पे यह electron लेकि किसके पास जाएगा, इस carbon के पास जाएगा, यह आपको पता है, क्यूंकि अब आपको यहाँ पे दिखिए, यह पता है कि अगर मैं एक electron यहाँ ले लिया, इसका, जो double bond का एक electron है, वो इस तरफ ले लि free radical, और यहाँ पे क्या CH2, BR, तो इसमें और जो पिछली reaction है, उसमें कोई ज़्यादा difference नहीं है, बस यही है important यहाँ पे ध्यान रखने वाली बात की क्या, कि यहाँ पे आपके वास क्या बन रहा है, free radical, क्या बन रहा है यहाँ यहाँ पे, free radical, अब आपके वास अगर मान लि free radical, जो है, वो more stable होता है कि इसकी comparison में, primary free radical के, तो इसे लिए यहाँ पे जो reaction हो रही है, वो किसके through हो रही है, secondary free radical की formation के through, तो अब आप आगे देखते हैं इसमें, कि आगे आपके वास क्या होने वाला है, अभी आपके वास ही, जो first, जो two आपके पास मैंने steps लिखे, कौन स chain propagation, चेन 달as, एक अब बोलता हूँ उसको मैं chain propagation, तो chain propagation में देखते हैं क्या होता है, तो अब यहाँ पर क्या बना है, free radical बन गया है, यहाँ पर, free radical बन गया है, और जो free radical है, अब किसके अब रहाऍग कर से ब़कि किसके बना है, one second, HBR के ओपर अपर अटेक कर सेथ PAUL के बन बन निया oxygen के साथ तो बच गया सा न बी-र उर फ्रेय्डिकल तो यह आपके बसarak परिप्रिट्पस बन गए हैं तो यह आपके पास्ड के दो सब्स्ट्राइब क्या बन ईए चेन रॉप्र बॉप्यरिखेनbb इस च dependation की किसए बात करते हैं किसकी बात करते हैं termination की बात करते हैं तो termination आपके अलग अलग तरीके से हो सकती है कि हो सकता है कि जहाँ पर क्या बचे हो BR radicals ही बचे हो तो BR और BR radical एक दूसरे के हाथ रेक्ट करके क्या बनाएगा BR2 बनादेगा यह हो सकता है कि यह वाला जो जो आपके पास secondary radical है वो बचा हो तो BR radical के साथ ब्रेक्ट करके क्या बनादेगा यह next compound बनादेगा तो बोलने का मतलब यह है कि यहाँ पर दो-तिन steps में आपके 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 चेंड टर्मिनेशन होती है तो यह आपके पास इसमें क्या है तो होपसोगी आपको समझ आ गया हो अब एक important question आपसे पूछते हैं question है क्या मैं क्या करता हूँ यह जो reaction मैंने अभी लिखी है पारोक्साइड के presence में इसको reaction को HCL के साथ भी लिखता हूँ और HBR के साथ भी लिखता हूँ HI के साथ भी लिखता हूँ मुझे आपने product बनाने बताने हैं कि क्या product इसमें बनेंगे तो देखिए इन सब के उपर मैंने arrows लिख दिए अब arrows जब मैंने लिख दिए तो अब आप बताईए कि product क्या बनेंगे तो पहली reaction है HCL के साथ तो HCL में product क्या बना product बना क्या CH3 CHCL और यहां पे क्या CH3 अब आप बोलेंगे कि नहीं ऐसा नहीं होगा थोड़ी देर के लिए आप देखिए इसको उसके बाद इसकी discussion करते हैं कि कैसे यह हुआ दूसरा आपके पास HBR के साथ product मनाते हैं इसमें तो HBR के साथ क्या बना CH3, CH2 और यहां पे क्या है CH2, BR अब देखिए यहां पे आपके पास anti-warconic ops rule लगा और उपर आपके पास marconic ops rule के थुरू ही तो next करते हैं तो next की बात कर रहा हूँ मैं तो अब आपके वास जो third है उसमें क्या होगा HI है HI में आपके प्रोड़क क्या बना देखो CH3, CHI और यहां पे क्या बन गया CH3 अब यहां पे भी आपके पास जो anti-warconic ops rule नहीं लगा जबकि उपर क्या लिखा था मैंने इसके उपर arrow के उपर तो यह आपने important point याद रखना है कि जैसे ही मैं reaction HCL और HI की करवाता हूँ किसके साथ alkem के साथ alkem के साथ unsymmetrical alkem के साथ किसके presence में परोकसाइड के presence में तो आपके पास anti-marconic ops rule के थूँ वहां पे addition नहीं होती है वहां पे marconic ops rule के थूँ ही addition चलती है इसका reason क्या है इस reason को समझने के लिए यहां पे हम देखते हैं इस example में अब इन example का देखो यह जो मैंने तीनों example लिखे हैं इन example में देखिए अब जो next में आपको इसका जो data दिया है वो thermodynamics data दिया है कौनसा thermodynamics data दिया है अब आप देखिए जो उपर HCL है उसमें आपके आपके था तो इसका मतलब क्या हुआ कि जो age 더èreये section होगी वो अगले further steps कोунк Dimцию करने में help करती है, जो energy effective party होती है वह आगे further steps procedure करती है लेकिन जो HCL और THI है उसमें इसा नहीं हो रहा उसमें जो HersHey the energy नहीं निकल पारी वो endother pattern step है और अगले steps को करने के लिए energy नहीं निकले मिलेगी, तो इसलिए product formation आपके पास anti-marconic ops rule के through नहीं होगा, इसके through होगा directly, marconic ops rule के through, तो hopes आपको यह समझ आ गया हो, अगर आपको कोई इसमें doubts हैं, तो please पूछे, comment करे, वीडियो के रीचे, हम कोशिश करेंगे उनको solve करने की, या अगर आपको यह वीडियो में कुछ समझ नहीं आया हो, तो आप बताएं, हम कोशिश करेंगे उसको और अच्छे से बनाने की, thanks for watching, subscribe करना, share करना, और like करना, साथ में comment करना ना भूलें,